हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। अभी रिसेंटली 16 जून 2022 को Hyundai Venue का फेस लिफ्ट वर्जन लॉन्च किया गया था, जिसमें काफ़ी ज़्यादा कॉस्मेटिक चेंजेस करके इसको और भी अट्रैक्टिव बना दिया था Hyundai ने, जिसकी वजह से इसकी डिमांड और भी बढ़ गई थी। लेकिन अब इसको और भी स्पोर्टी फील देने के लिए Hyundai लेके आई है Hyundai Venue N Line variant को, जो कि आपके सामने खड़ा है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। एंड इसमें एक फीचर ऐसा ऐड किया गया है जो आपने Hyundai की किसी भी कार में अभी तक नहीं देखा होगा, तो वीडियो में पूरा लास्ट तक बने रहिएगा, वो फीचर मैं आपको दिखाने वाला हूं। And special thanks to BEEAAR HYUNDAI Mahanagar Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars, visit this showroom, description में आपको सारी कॉन्टेक्ट डिटेल देखने को मिल जाएंगी। कलर ऑप्शन की बात की जाए तो इसमें आपको सिर्फ तीन ही कलर ऑप्शन दिए जाएंगे, polar white, thunder blue and shadow grey. And अभी आप इस शैडो ग्रे कलर को देख रहे हैं एंड इसमें आपको डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन दिया जाएगा। अगर वेरिएंट्स की बात की जाए तो इसमें आपको सिर्फ दो ही वेरिएंट्स ऑफर किए जाएंगे, एन सिक्स और n8, जैसा कि आपने Hyundai i20 में देखा था। स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो बारह लाख सोलह हजार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट एन सिक्स स्टार्ट होता है। टॉप एंड की बात करें तो तेरह लाख तीस हजार एक्स शोरूम तक जाता है। अगर की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की ऑफर की जाती है, लॉक अनलॉक का बटन, बूट खोलने का बटन और लास्ट वाला बटन आप प्रेस करके रखेंगे तो आपका इंजन भी स्टार्ट हो जाता है। दोनों ही आपको स्मार्ट की ऑफर की जाती है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे क्या कुछ Features यहाँ पे ऐड किए गए हैं। एंड सामने से देखेंगे काफी अट्रैक्टिव से लुक्स आपको मिल जाते हैं। तो फ्रंट से स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का लोगो दिया गया है। ग्रिल की बात करें तो ऐसे कुछ आपको डार्क क्रोम के साथ पूरी ग्रिल ऑफर की जा रही है, जो कि सामने से देखने में काफी अट्रैक्टिव लगती है। एंड जो रेगुलर वेन्यू है उससे भी थोड़ी सी डिफरेंट यहाँ पे ग्रिल रखी गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एन लाइन की बैजिंग देखने को मिल जाती है। ये तो हो गई ग्रिल की बात। अब बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प यूनिट की। तो यहाँ पे देखेंगे आपको ऊपर टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट दी जा रही है, नीचे आपको automatic LED projector headlamps offer किए जा रहे हैं, कॉर्नरिंग लाइट के साथ में एलईडी डीआरएस आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको टोइंग का ऑप्शन दिया गया है। नीचे की बात करें तो सिल्वर फिनिश में आपको स्किड प्लेट ऑफर की जा रही है रेड कलर के इंसर्ट के साथ में, जो कि सामने से देखने में बिल्कुल चेंज लगेगी आपको रेगुलर वाली वेन्यू से। सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ फ्रंट फेस नजर आएगा। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 190 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है। एंड अभी यहाँ पे Venue n line का शैडो ग्रे कलर देख रहे हैं। जब आप इसको रियल लाइफ में देखेंगे तो काफी अट्रैक्टिव लगता है ये कलर। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप दिया गया है। रूफ की बात की जाए तो ऊपर आपको सनरूफ, रूफ रेल्स एंड पीछे आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। एंड इसमें आपको डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन दिया जाता है। ये तो हो गई फ्रंट प्रोफाइल के बाद। अब चलते हैं साइड में और साइड से देखते हैं Venue n line को। जब आप साइड में आएंगे तो काफी चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे रेगुलर वेन्यू से। यहाँ पे आपको 16 इंच के डायमंड के अलॉय ऑफर किए जा रहे हैं एन की बैजिंग के साथ में। यहाँ पे सस्पेंशन का जो ट्रेवल है इतना कुछ डायमंड के अलॉय एन की बैजिंग, रेड कलर का आपको कैलिपर ऑफर किया जा रहा है, जिसकी वजह से साइड से काफी स्पोर्टी लगती है। 215 60 आर सोलह का पूरा टायर सेक्शन आपको देखने को मिल जाता है। एंड फेंडर पे देखेंगे आपको क्लैडिंग दी गई है, यहाँ पे आपको रेड कलर के इंसर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से ये और भी स्पोर्टी लगती है। यहाँ पे आपको एन लाइन की बैजिंग दी गई है।
अब बात करें इसके ओ आर बी एम्स की, तो ऐसे कुछ आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ओ आर बी एम्स ऑफर किए जा रहे हैं। ऑटो फोल्डेबल हैं, लॉक अनलॉक करने पे फोल्ड एंड अनफोल्ड हो जाते हैं एंड इलेक्ट्रिकली आप इनको गाड़ी के अंदर बैठ के भी आराम से एडजस्ट कर सकते हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाती है। तो ऑटो फोल्ड का फंक्शन आप देख सकते हैं, लॉक अनलॉक करने पर इसके मिरर्स जो हैं फोल्ड एंड अनफोल्ड हो जाते हैं एंड इसी में आपको पडल लैम्प की भी प्लेसमेंट दी जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड ए पिलर पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में रखा गया है, जिससे कि और भी स्पोर्टी लगती है सामने से देखने पे। रूफ की बात की जाए तो ऊपर आपको रूफ रेल्स, सनरूफ और पीछे आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको रूफ रेल्स दी जाती हैं एंड यहाँ पे देखेंगे आपको रेड कलर के इंसर्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं इसके रूफ रेल्स में। अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम इसकी लेंथ है, सत्रह सौ सत्तर एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ सत्रह एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। एंड पूरा साइड प्रोफाइल देखेंगे काफी अट्रैक्टिव से लुक्स यहाँ पे दिए गए हैं। गाड़ी के व्हील बेस की बात की जाए तो 2500 mm का व्हील बेस यहाँ पे दिया जाता है, जिसकी वजह से काफी स्पेस आपको मिल जाता है इसके कैबिन में। एंड रेड कलर के इंसर्ट्स आप देख सकते हैं डोर्स पे। यहाँ पे आपको body colour door handles, request sensor के साथ में। Venue n line में all four disc brake offer की जाती है, जिससे कि ब्रेकिंग जो है और भी इंप्रूव हो जाती है। डायमंड कट अलॉय व्हील्स एंड की बैजिंग के साथ में रेड कलर की फिनिश। अब चलते हैं रियर प्रोफाइल में और रियर से देखते हैं Hyundai Venue N Line को। तो फ्रंट और साइड प्रोफाइल की तरह आपको रियर में भी काफी स्पोर्टी लुक्स ऑफर किए गए हैं। ऊपर की बात की जाए तो ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, सनरूफ, यहाँ पे देखेंगे आपको वॉशर, यहाँ पे आपको high mount stop lamp, defogger, wiper, सारे Features देखने को मिल जाते हैं। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, यहाँ पे आपको वेन्यू की बैजिंग दी गई है। एंड यहाँ पे मिल जाता है आपको reverse parking camera, licence plate के लिए आपको स्पेस दिया गया है। आप चलते हैं राइट साइड और राइट साइड को कवर करते हैं तो यहाँ पे आपको एन लाइन की बैजिंग दी गई है। टेल लैंप्स की बात करें तो ऐसे कुछ आपको continue LED tail lamps offer किए जा रहे हैं, जो कि पूरे बूट पे आपको प्लेसमेंट इनकी देखने को मिल जाती है। एंड टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी में देखने को मिल जाती है। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट एंड बम्पर में आपको सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट दी जा रही है रेड कलर के इंसर्ट के साथ में। जब आप राइट साइड जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे आपको ट्विन टिप मफलर एग्जॉस्ट दिया जा रहा है, जिससे कि साउंड जो है काफी स्पोर्टी निकलता है। ये तो हो गई ओवरऑल रियर प्रोफाइल की बात। अब साइड में देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको फ्यूल फिलर कैप दिया गया है। कैपेसिटी की बात कर लें तो 45 लीटर के आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। सिर्फ पेट्रोल का ऑप्शन है, डीजल वगैरह का कोई ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं तो यहाँ पे मिलता है आपको मैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। स्पेस की बात की जाए तो एन लाइन में आपको 311 लीटर का बूट स्पेस दिया गया है। यहाँ पे दिया गया आपको स्पेयर व्हील टूल किट के साथ में, तो पूरा स्पेस आप देख सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी स्पीड सीट्स यहाँ पे दी जा रही हैं। तो बूट में आपको दिया गया लैंप, जिससे कि आपको नाइट में कोई भी प्रॉब्लम ना हो।
यहाँ पे मिलते हैं आपको पार्सल ट्रे, आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। एंड इन लीवर के थ्रू आप अपनी सीट को फोल्ड कर सकते हैं। सिक्सटी फोर्टी स्पीड सीट्स मिल जाती हैं। फ्रंट डैशबोर्ड जो कि काफ़ी स्पोर्टी लग रहा है, उसको भी आगे कवर करेंगे। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स पे और rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से चेक करते हैं। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए गए हैं। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो यहाँ पे देखेंगे आपको फुल ब्लैक फिनिश में डोर ट्रिम ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ पे देखेंगे आपको डोर ओपनर, नीचे की बात की जाए तो पाउंडर के controls, soft touch finish, red colour की स्टिचिंग के साथ में स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर आपको देखने को मिल जाता है। रियर कैबिन की बात करें तो ऐसा कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट दिया गया है। लेदर अपॉस्ट्री आपको देखने को मिल जाती है रेड कलर के फिनिश के साथ में। दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर सकते हैं। पूरा लेग रूम आप देख सकते हैं। ऊपर आपको सनरूफ एंड इसकी जो रूफ है एन लाइन वेंट में आपको फुल ब्लैक फिनिश में ऑफर की जाती है। अंदर का पूरा स्पेस आप देख सकते हैं। आगे की जो सीट है वो मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है। थाई सपोर्ट भी आपको काफी बढ़िया मिल जाता है। एंड सेंटर में देखेंगे आपको एसी के वेंट दिए गए रेड कलर की फिनिश के साथ में, दो टाइप सी के चार्जिंग पोर्ट। अंदर का पूरा इंटीरियर आप देखेंगे फुल ब्लैक फिनिश में रखा गया है, जिससे कि और भी स्पोर्टी लगती है। ऊपर आपको ग्रैब हैंडल जो कि फोल्डेबल है, दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर सकते हैं। लेदर की सीट्स यहाँ पे दी जा रही हैं। पीछे आपको मिलती है पार्सल ट्रे, बीच में आपको दिया गया आर्मरेस्ट जिसमें आपको दो कप होल्डर देखने को मिल जाते हैं। ऊपर आपको रीडिंग लाइट्स। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको फुल ब्लैक फिनिश में डैशबोर्ड ऑफर किया जा रहा है रेड कलर की फिनिश के साथ में। अगर स्टीयरिंग की बात की जाए तो रेगुलर वेन्यू से बिल्कुल डिफरेंट स्टीयरिंग यहाँ पे दिया जा रहा है। सामने की तरफ आपको 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जा रहा है, जिसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले सब कुछ सपोर्ट करता है। आप चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे Features कवर करते हैं। तो यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री मिल जाती है, रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पे दिया गया है। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो रियर की तरह आपको फ्रंट में भी फुल ब्लैक फिनिश में डोर ट्रिम ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पे देखेंगे आपको डोर ओपनर, पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक का बटन, ORVM को फोल्ड करने के और एडजस्ट करने के सारे बटन यहाँ पे दिए गए हैं। Soft touch finish, red colour की स्टिचिंग के साथ में स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल डोर यहाँ पे दिया गया है। फ्रंट कैबिन की बात करें तो ऐसा कुछ आपको स्पेसेस कैबिन देखने को मिल जाता है। लेदर अपॉस्ट्री यहाँ पे दी गई है। आगे के जो दो हेडरेस्ट हैं आप उनको एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि मैंने आपको रियर से अभी दिखाया था और काफ़ी स्पोर्टी लग रहा है देखने में। यहाँ पे आपको लेदर अपॉस्ट्री देखने को मिल जाती है रेड कलर की पाइपिंग और स्टिचिंग के साथ में। यहाँ से आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं एंड इन सीट्स को आप इलेक्ट्रिकली फोर वे एडजस्ट कर सकते हैं। सारे बटन्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। रेकलाइन एंड आगे पीछे आप कर सकते हैं। एंड यहाँ से आप फिल फिलर कैप खोलने का लीवर दिया गया है। ऑटोमेटिक पेडल्स, यहाँ से आप अपना बोनट ओपन कर सकते हैं। Engine start button, traction control का बटन, हेडलाइट लेवलर उसी के बगल में आपको देखने को मिल जाता है। एसी के वेंट्स। आप चलिए अंदर बैठते हैं, अंदर से बैठ के सारे Features कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा नजर आता है इसका फ्रंट डैशबोर्ड, जो कि काफ़ी स्पोर्टी और प्रीमियम लग रहा है। अब चलिए गाड़ी को ऑन करते हैं। यहाँ पे मिलता है आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, जिसको प्रेस करते ही ऐसा कुछ आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पे दिया जा रहा है, जिसमें आप देखेंगे राइट साइड आपको मिल जाता है टैकोमीटर और लेफ्ट साइड आपको दिया गया स्पीडोमीटर। बीच में एमआईडी मिल जाती है जिसमें आपको सारी इंफॉर्मेशन दी गई है। एंड इसकी जो एमआईडी है इस बटन के थ्रू आप कंट्रोल कर सकते हैं। Trip A, trip B, mileage range and tyre pressure monitoring system भी यहाँ पे दिया जा रहा है।
तो काफ़ी बढ़िया लगता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। क्लस्टर के बाद अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो ऐसा कुछ आपको फुल लेदर फिनिश के साथ स्टीयरिंग मिल रहा है, रेड कलर की स्टिचिंग के साथ में मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, Hyundai की ब्रांडिंग, इधर आपको एमआईडी और क्रूज कंट्रोल के बटन्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको एन की बैजिंग देखने को मिल जाती है। एंड इस लीवर के थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। एंड स्टीयरिंग के पीछे वाइपर के कंट्रोल्स एंड राइट साइड आप देखेंगे हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको पैडल शिफ्टर्स। ये तो हो गई स्टीयरिंग के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे आप देखेंगे 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑफर किया जा रहा है, जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सब कुछ सपोर्ट करता है। 4 स्पीकर्स एंड 2 ट्विटर्स का प्रीमियम साउंड सिस्टम दिया गया है। एंड इसमें आपको नेचर साउंड्स भी दिए जाते हैं, जिससे कि काफ़ी सूदिंग फील होता है इसके कैबिन में। पूरा टच परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया दिया गया है। पूरी सेटिंग्स। Venue n line में आपको ब्लू लिंक भी ऑफर किया जा रहा है, जिसमें आपको 60 कनेक्टिंग Features देखने को मिल जाते हैं। एंड साइड में देखेंगे आपको एसी के वेंट्स दिए गए रेड कलर की फिनिश के साथ में। इनका डिजाइन आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे आपको सारे बटन्स नॉब्स दिए गए हैं इंफोटेनमेंट से रिलेटेड, हैज़र्ड लाइट का बटन एंड उसी के नीचे आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल दिया जा रहा है। यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट, 12 का चार्जिंग पोर्ट, यहाँ पे आपको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट, यहाँ पे आपको वायरलेस चार्जिंग पोर्ट भी दिया जा रहा है। एंड अभी देख रहे हैं आप 7 स्पीड dct ट्रांसमिशन को, मैनुअल हैंड ब्रेक, यहाँ पे आपको ड्राइविंग मोड जिसमें आपको इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। दो कप होल्डर, आर्मरेस्ट जो कि स्लाइडेबल है एंड इसके अंदर भी आपको स्पेस देखने को मिल जाता है। तो स्लाइडेबल आर्मरेस्ट यहाँ पे दिया जा रहा है। बात करें इसके ग्लव बॉक्स की तो कूल्ड ग्लव बॉक्स यहाँ पे देखने को मिलेगा एंड उसी के ऊपर देखेंगे आपको सेपरेट स्पेस, एम्बेड लाइट भी यहाँ पे दी जा रही है। तो ये था पूरा इसका डैशबोर्ड इंटीरियर। ऊपर की बात करें तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर, ड्राइवर साइड आपको कोई वैनिटी मिरर नहीं मिल रहा है। यहाँ पे लाइट्स एंड यहाँ पे आपको मिल जाते हैं बटन्स रीडिंग लाइट्स के रिलेटेड। एंड ये दिया गया है इसका सनरूफ का बटन, वन टच सनरूफ आपको देखने को मिल जाती है। एंड ऊपर की जो पूरी रूफ है आपको फुल ब्लैक फिनिश में मिलेगी। एंड उसी के नीचे आपको ऑटो डिमिंग आईआरवीएम दिया गया है। एंड जिस फीचर के बारे में शुरुआत में बात कर रहा था वो यहाँ पे लगा हुआ है। अब आपको Venue n line में डैश कैम ऑफर किया जा रहा है, जिसमें आपको फ्रंट और रियर में कैमरा दिया गया है। एंड इसमें आपको 2.2 इंच की डिस्प्ले ऑफर की जा रही है। एंड इसमें आपको वायरलेस फोन कनेक्टिविटी मिल रही है, जिसमें आपको सिक्सटी फोर जीबी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। एंड सेफ्टी के पर्पज से काफी बढ़िया फीचर है ये। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके इंजन स्पेक्स, सेफ्टी Features और प्राइसिंग की। तो Venue n line में सिर्फ एक ही इंजन ऑफर किया जाता है, 1 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जो 120 bhp की पावर और 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकालता है और 18 किलोमीटर पर लीटर तक की आपको माइलेज देखने को मिल जाती है। ट्रांसमिशन की बात की जाए तो इसमें सिर्फ आपको एक ही ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा, 7 स्पीड dct। अगर सेफ्टी Features की बात की जाए तो ABS with EBD, brake assist, centre locking, power door locks, seat belt warning, tyre pressure monitor, vehicle stability control, engine immobiliser, crash sensor, electronic stability control, speed alert, hill assist और इसमें आपको 6 एयरबैग दिए जाते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो अभी देख रहे हैं आप n8 वेरिएंट को तेरह लाख पंद्रह हजार रुपए इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड लखनऊ की बात की जाए तो पंद्रह लाख बारह हजार रुपए का ये ऑन रोड लखनऊ पर जाता है। अगर आप इसको डुअल टोन में लेते हैं तो लगभग पंद्रह हजार रुपए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा।
तो ये थी Hyundai Venue N Line, कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में जो बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, क्योंकि आपके लिए कार से रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो मैं आशीष मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।